नई परिवन नीती और नीजी रूटों पर पर्मिट दिये जाने पर प्रदेश में तीसरे दिन भी रोडवेस का चक्का जाम जारी है यमुनानगर में भी हाला जस से तस बने हुए हैं वही रोडवेस का रमचारी अपनी मांगो को लेकर हरतार पर डटे हुए हैं और सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी कर रहे हैं क्योंकि अब तक सरकार और रोडवेस यूनियन के बीच कोई भी सहमती बन नहीं पाई है प्रोडवीज की हर्ताल तीसरे दिन भी जारी है जहां ये अमना नगडीपो को लाखो का नुक्सान हो रहा है वही पूरे देश में करोडों के नुक्सान का अनुमान लगाया जा रहा है ऐसे में आम जंता इस हर्ताल में पिस्ती हुई नजर आ रही है क्योंकि ना तो कोई आफिस जा पा रहा है और ना ही कोई अपनी जॉब इंटर्वियू पर और प्राइविट बस से और आटो टेक्सी चालग अपनी मर्जी के दाम वसूल रहे हैं हाला कब बदलेंगे कहना मुश्किल है लेकिन अभी ये हर्ताल प्रदेश की जनता के लिए आफ़त बनी हुई है अपनी मांगो के लिए जनता को परिशान करना कहां तक जायज है इस बात पर भी ये करमी सरकार को ही कोस्तेर सरकार के खिलाफ नारे बाजी करते हुए दिख रहे हैं अब देखना होगा कि सरकार इन पर क्या एक्शन लेती है मैं अभी आई हूँ मुझे पता नी था यहां पर स्ट्राइक चल रही है और मुझे अर्जेंट था जाना यहां पर बस उसकी स्ट्राइक है डेली जाना था मुझे बहुत प्रॉब्लम है अभी यह तो पता नी कब तक कि स्ट्राइक है कल है आज अब तक है पता नी मुझे ऑफिस जोइन करना था जाते ही अभी पता नी कब तक है मैंने इंक्वारी में बता किया तो वो बता रहे हैं कि स्ट्राइक है और कब ते कही ये भी नहीं बता रहे हैं यमुना नगर से सुमित अब रॉय की रिपोर्ट नैशनल बस के लिए